अक्सर अपने विवादित बयान के कारण खबरों में रहने वाले क्यार के उर्फ कमाल आरखान एक बर फिर खबरों में है जी हाँ, एज यू नो की कॉंट्रोवर्शिल रियालिटी शो बिग बॉस सीजन 10 जल्द ही अपने मुकाम तक पहुँचने वाला है फिनाले के लिए बिग बॉस के चारो कंटेस्टेंस लोपा मुद्रा, बानी, मनवीर और बनु पंजाबी काफी मेहनत कर रहे हैं बिग बॉस का फिनाले जैसे जैसे करीबा रहा है, वैसे ही लोग अपने हिसाब से अनुमान लगा रहे हैं कि कौन सा प्रतियोगी इस सीजन का विजेता बनेगा जहां लोगों का मानना है कि मनवीर इस सीजन का विनर होगा, तो वहीं एकस कंटेस्टन के आरके का कुछ और ही मानना है के आरके ने हाली में ट्वीट कर संसनी फैला दी है कि बानी ही इस सीजन की विनर होगी, ये पहले से ही तैह हो चुका है के आरके ने अपने ट्वीट में लिखा बानी बिग बोश 10 में वाया कॉम नेटवर्क के एक कॉंट्रेक्ट के तहट आई है और बानी ही बिग बोश 10 की विनर होगी एक और ट्वीट में के आरके ने बताया कि क्योंकि वायकॉम किसी दूसरे को प्राइज मनी नहीं देना चाहता है क्यार की कैसे ट्वीट्स देखकर बानी की बेस्ट रेंड गौहर खान कैसे चुप बैठ सकती थी इस बात का करारा जवाब देते हुए गौहर खान ने ट्वीट किया है जिनके पास कोई काम नहीं होता वो अफवाफ फैलाते हैं बानी का वायकॉम के साथ कॉन्ट्राक्ट दो साल पहले ही खत्म हो गया है ये पहली बार नहीं है कि क्यार के ने सीजन के विजेता के नाम का ऐलान किया हो इससे पहले भी के आरके ने ट्विटर पर लिखा था कि इस शो के विजेता रोहन महरा होंगे लेकिन ये ट्वीट उन्होंने हटा दिया था